Radha Soami Satsang Beas की पुस्तक शम्स तबरीजी रूमी के कामिल मुर्शिद की audio recording. Audio copyright 2023 Radha Soami Satsang Beas. सर्वाधिकार सुरक्षित। शम्स तबरीजी रूमी के कामिल मुर्शिद। लेखिका फरीदा मैलिकी। प्रकाशक GPS Bhalla, science of the soul research centre, Radha Soami Satsang Beas, पाँच गुरु रविदास मार्ग, पूसा रोड, नई दिल्ली, एक एक शून्य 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 पाँच, भारत। कॉपीराइट 2014 Radha Soami Satsang Beas, सर्वाधिकार सुरक्षित। पहला संस्करण 2014। विषय सूची। भूमिका, परिचय, शम्स के अनुसार मनुष्य जीवन का महत्व, परम सत्ता के बारे में शम्स के वचन, शम्स कहानी सुनाने वाले के रूप में, रूमी के बारे में शम्स के वचन, अपने बारे में शम्स के वचन। भूमिका। अगर कोई बात कहने योग्य है और मुझे कहने से रोकने के लिए सारा संसार भी मेरी दाढ़ी पर हाथ डाले हुए है, फिर भी मैं वो बात ज़रूर कहूँगा। इसमें कोई संदेह नहीं कि हज़ार साल बाद भी वो बात उस व्यक्ति तक पहुँच जाएगी जिस तक मैं पहुँचाना चाहता हूँ। शम्स तबरीज़ी, मकालात 681। गुरु और शिष्य के सक्रिय संबंध के संदर्भ में शम्स तबरीज़ी के लिपिबद्ध प्रवचनों से लिए गए उद्धरण श्रोताओं के सम्मुख प्रस्तुत करते हुए हमें प्रसन्नता हो रही है। ये धारणा प्रचलित है कि शम्स एक ही विद्यार्थी, एक ही शिष्य के लिए आए थे और उन्होंने अपनी सारी शक्ति और सारा उपदेश उसी पर केंद्रित किया। वो शिष्य था जलाल अल-दीन रूमी, जिसे प्यार से रूमी के नाम से पुकारा जाता है। रूमी को प्रभु की पहचान द्वारा उसके प्रेम में मग्न व्यक्ति में बदल देना ही उनके जीवन का लक्ष्य था। इस तरह शम्स के अपने वचन दिव्य सत्य के एक प्रेमी को संबोधित करके कहे गए थे। वे वचन अध्यात्म विद्या और सूफ़ीवाद के इतिहासकारों, साहित्य या कलाम के प्रेमियों या उन दार्शनिकों के लिए नहीं कहे गए थे जिन्हें जीवन के उद्देश्य के एक व्यवस्थित उल्लेख की तलाश हो। शम्स के लिए केवल एक ही चीज़ महत्व रखती थी और वो थी दिव्य आत्म तत्व की वास्तविकता। वो वास्तविकता जिसे कुछ लोग परमात्मा कहते हैं।
अगर शम्स की तरह आपकी भी परमात्मा में दिलचस्पी है तो आप देखेंगे कि शम्स के कथनों में प्रेरणा और विद्वता दोनों निहित हैं। लेकिन हम आपको पहले ही सावधान कर दें, शम्स के कथनों को समझना आसान नहीं है। वे कभी आपको अपनी उदारता से चकित करेंगे और कभी भाव के धुंधलेपन के कारण आपको हताश कर देंगे, लेकिन वे आपको हमेशा बहुत कुछ और भी पेश करेंगे। 21वीं शताब्दी के इस प्रकाशन में अनुवाद के लिए तेरहवीं शताब्दी की मोहम्मद अली मुवहिद की मूल फारसी रचना मकालात शम्स तबरीज़ी के आधुनिक अंग्रेजी में अनुवादित शम्स के कथनों के एक संग्रह का उपयोग किया गया है। ये संग्रह ईरानी मूल की एक अमेरिकन महिला ने किया है। ये महिला स्वयं एक आध्यात्मिक गुरु की शिष्या हैं, जो समकालीन आध्यात्म ज्ञानियों की परंपरा में से हैं। ये प्रकाशन शम्स के कथनों का एक व्याख्यात्मक उल्लेख, उनके द्वारा दिए गए उत्तरों का संग्रह या एक आरंभ से अंत तक पढ़ने वाली पुस्तक नहीं है। ये तो रत्नों से भरी एक तिजोरी है। ऐसे रत्नों से भरी तिजोरी जिनके बारे में आप जितना अधिक विचार करेंगे, उतना ही अधिक उनके मूल्य का आपको ज्ञान होता जाएगा। शम्स का एकमात्र उद्देश्य था मनुष्य की आंतरिक क्षमता के दिव्य पहलू को एक यथार्थ का रूप देना, उसका अनुभव रूमी के साथ बांटना और उसका गुणगान करना। जैसा कि आप जल्दी ही जान लेंगे, सत्य बताने में शम्स किसी भी प्रकार का समझौता करने को तैयार नहीं थे। वे अक्सर अपने को उस एक से, परमात्मा से अभेद बताते थे। एक ऐसा तथ्य जिसे कई लोग धर्म विरोधी मान सकते हैं। हो सकता है कोई पूछे कि कोई आम इंसान अपने आप को परमात्मा के स्तर पर कैसे रख सकता है। ऐसा लगेगा कि शम्स के लिए जो सत्य को ही सब कुछ मानते थे, अपनी असली हस्ती को और किसी भी तरह बयान करना पाखंड करना होता। फिर भी चाहे शम्स अक्सर पाखंड की घोर निंदा करते हैं, उससे हमें उनकी शिक्षा के इस महत्वपूर्ण पहलू का पता चलता है। वे ये भी स्वीकार करते हैं कि सत्य अपने विशुद्ध रूप में किसी विरले को ही ठीक से समझ में आता है और निसंदेह अक्सर लोगों को दूर भगा देता है। शम्स के वचन बहुत गहरे और भावपूर्ण अर्थों से भरपूर हैं और कई अनुच्छेदों के नीचे संक्षिप्त टिप्पणियां भी दी गई हैं, जिनका उद्देश्य ये सुझाव देना है कि उनका एक अर्थ ये भी हो सकता है। संभव है कि कुछ अनुच्छेदों से आपको कुछ खास प्राप्त ना हो, लेकिन कुछ अन्य अनुच्छेद फौरन हृदय का कोई तार जोर से झंझना दें। ये भी संभव है कि शम्स के वचन आपके अंदर की किसी अंधेरी नुक्कड़ को रोशन कर दें।
Shams अपने वचनों को सत्य के धनुष से चलाए गए बाण बताते हैं। शम्स तब्रीजी के उपदेश के प्रकाशक होने के नाते हम ये आशा करते हैं कि ये ऑडियो पुस्तक शम्स के वचनों को अपने लक्ष्य तक पहुंचाने का साधन बनेगी। अगर एक भी बाण अपने लक्ष्य को बींद देता है तो इस ऑडियो पुस्तक ने अपना काम कर दिया। हम ये ऑडियो पुस्तक इस उद्देश्य से प्रस्तुत कर रहे हैं कि शम्स के वचनों से उन लोगों को ज्ञान और प्रेरणा प्राप्त हो जो प्रेम के मैदान के योद्धा हैं और अंदर के स्थायी सत्य के अनुभव की मस्ती के लिए तड़प रहे हैं, उस मस्ती के लिए जो हमेशा बनी रहती है। फेथ सिंह, RSSB प्रकाशन, ब्यास।